अगर आप विज्ञापन देखकर घर खरीदने जा रहे हैं तो सावधान हो जाइए, आपको गुमराह किया जा रहा है। जी, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, ये कहना है ASCI यानी कि advertising standards council of India का। ASCI ने अपने हाफ ईयरली कंप्लेंट रिपोर्ट 2024-25 में कहा है कि जितने भी Misleading Advertisements के मामले सामने आए हैं उसमें सबसे ज्यादा मामले रियल एस्टेट रिलेटेड हैं। 34% मामले रियल एस्टेट रिलेटेड हैं, उसके बाद 29% मामले इलीगल बेटिंग गैम्बलिंग के हैं और 8% हेल्थ केयर सेक्टर से हैं। मैं हूं Ravi Sinha और मैंने हमेशा से ये कहा है कि Real Estate Advertising जो है वो बहुत Misleading होता है, लेकिन अब ASCI ने भी कह दिया है। हालांकि मैं जानता हूं कि बिल्डर कम्युनिटी इस ASCI के इस रिपोर्ट को सिरे से खारिज कर रहे हैं। जितने भी डेवलपर्स से मेरी इस बारे में बात हुई है वो या तो ऐसी किसी भी प्रैक्टिस से सीधा इनकार कर रहे हैं या ASCI की लेजिटिमेसी पे ही सवाल उठा रहे हैं। हाँ, ये सच है कि advertising standards council of India जो है वो एक वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन है, ये एक इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन है। इसका एम ये है, इसका मकसद ये है कि देश में जो Advertisements होते हैं वो फेयर हों, ऑनेस्ट हों और ASCI कोड के अनुसार हों। लेकिन ASCI के जो डिसीजंस हैं वो नॉन बाइंडिंग हैं, खासकर उन पे जो उनके मेंबर्स नहीं हैं। एक प्राइवेट एंटिटी के तौर पे ASCI किसी लीगल बिजनेस पे अपने अपने नॉन मेंबर के लीगल बिजनेस पे उंगली नहीं, लीगली उन्हें नहीं रोक सकता है। इसका रेगुलेटरी रीच जो है वो लिमिटेड है। कुछ दिन पहले बॉम्बे हाई कोर्ट ने भी एक जजमेंट में यह कहा था कि ASCI जो है वो एक प्राइवेट एंटिटी है, इसलिए संविधान के आर्टिकल 12 के अनुसार ये स्टैट्यूटरी अथॉरिटी नहीं मानी जाएगी, ये किसी के ऊपर रेस्ट्रिक्शन इंपोज नहीं कर सकता है। लेकिन सच ये है कि Misleading Advertising, कोई भी Misleading एडवर्टाइजर ASCI की फाइंडिंग को चैलेंज नहीं कर सका है, उसकी ऑब्जेक्टिविटी पे सवाल नहीं उठा सका है।
इसके लेटेस्ट फाइंडिंग में भी जब अप्रैल टू सितंबर पीरियड की फाइंडिंग में 3031 मामले में जो 3031 एड्स को ASCI ने इन्वेस्टिगेट किया है और 34% मामले रियल एस्टेट के आए हैं, उस पे भी कोई एडवर्टाइजर ASCI की फाइंडिंग को चैलेंज नहीं कर पा रहा है। हालांकि हम सब जानते हैं कि प्राइवेटली बिल्डर्स कितना क्रिब कर रहे हैं, हम सब जानते हैं बिल्डर्स को अपनी गलती नहीं मानने की आदत है, हम सब जानते हैं कि बिल्डर्स को कानूनी पेच-, पेचीदगियों से खेलने की आदत है। ASCI ने कहा है कि रियल एस्टेट सेक्टर के बारे में कि 1027 एड्स को शॉर्टलिस्ट किया गया था और महाराष्ट्र रेरा के पास भेजा गया था। 99% शॉर्टलिस्टेड एड्स जो थे वो महाराष्ट्र रेरा एक्ट को वायलेट करते हुए पाए गए हैं। इस वायलेशन के लिए महाराष्ट्र रेरा ने 628 रियल एस्टेट डेवलपर्स के ऊपर पेनाल्टी लगाई है और वो पेनाल्टी जो है वो टोटल अट्ठासी लाख नब्बे हजार रुपए आ रहे हैं। लेकिन इसमें सबसे महत्वपूर्ण देखने वाली बात यह है कि 53% ऐसे मामलों में न सिर्फ ASCI की फाइंडिंग को चैलेंज नहीं किया जा सका है, बल्कि एडवर्टाइजर्स ने प्रॉम्प्ट कॉम्प्लायंस लेते हुए या तो अपने विज्ञापन को मॉडिफाई किया है, उसमें मिसिंग इंफॉर्मेशन को डाला है या कंप्लीटली विड्रॉ कर लिया है। अब दो चीजें हैं। पहली बात, महाराष्ट्र रेरा ने डिफॉल्टर एडवर्टाइजर्स को पेनलाइज किया है और आधे से ज्यादा लोगों ने या तो मॉडिफाई किया है एड को या विज्ञापन को हटाया है। ये clear case of admission of crime भी है। और ऐसा नहीं है कि ASCI की ये फाइंडिंग कोई नई चीज है, हम एक बिल्कुल नई चीज पे बात कर रहे हैं, ये कोई पहली दफा नहीं हुआ है। रियल एस्टेट रेगुलेटर रेरा ने कई मामलों में कई दफा रियल एस्टेट डेवलपर्स के प्रोजेक्ट के विज्ञापनों पे ऑब्जेक्शन उठाया है, उसे misleading बताया है। उदाहरण के तौर पे इसी साल अप्रैल में हरियाणा रेरा ने एक पेनाल्टी इंपोज किया था misleading एडवर्टाइजर पे, जहां हरियाणा रेरा की गुरुग्राम बेंच ने कहा था कि रियल एस्टेट प्रमोटर जो है उसने अंग्रेजी के एक अखबार में misleading विज्ञापन दिया है अपने प्रोजेक्ट ग्रीन ओक्स के बारे में। यहां पर यह ध्यान रखना होगा कि रेरा के पास वो सारे पावर्स हैं। रेरा के मैंडेटरी प्रोविजंस में अंडर सेक्शन 11/2 और 13/1 ये क्लियरली कहता है कि रेरा ऐसे विज्ञापनों पे जो नॉर्म्स वायलेट कर रहे हैं वो रेरा में पनिशेबल ऑफेंस माना जाएगा under section 61 of RERA act.
बट आप किसी भी होम बायर से पूछ लीजिए जिसका कोई रियल एस्टेट का बैकग्राउंड नहीं होगा, कोई लीगल अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी, वो भी ये बता देगा, थोड़ा कॉमन सेंस अप्लाई करके बता देगा कि रियल एस्टेट के विज्ञापन इस देश में बहुत ही भ्रमित करने वाले, बहुत ही misleading होते हैं। और ये ये बायर्स को भ्रमित करना, उनको मिसलीड करने की शुरुआत प्रोजेक्ट लॉन्च के बहुत पहले से हो जाती है। विदाउट रेगुलेटरी अप्रूवल्स ये डेवलपर अपने ब्रोकर्स के थ्रू एक प्रॉक्सी वेबसाइट क्रिएट करवा देते हैं। एक पेज का वेबसाइट होता है जो लीड जनरेशन का काम करता है, जहां से एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट वो लेना शुरू कर देते हैं। अब इसमें सोशल मीडिया के विज्ञापन और सोशल मीडिया फैन पेजेस को भी जोड़ दें तो एक बहुत बड़ा बायर का ऐसा वर्ग है जो मिसलीड होता है इन विज्ञापनों से। उदाहरण के तौर पे विज्ञापन का दावा ये होगा कि प्रोजेक्ट का शहर के मेजर लैंडमार्क से डिस्टेंस 15 मिनट की दूरी है। अब ये 15 मिनट की जो दूरी है वो एक एरियल डिस्टेंस के आधार पर बताया जाएगा। क्या हर होम बायर के पास प्राइवेट जेट होता है ट्रेवल करने के लिए? उसे तो शहर के ट्रैफिक से निकल कर जाना है। 15 मिनट जो बताया जा रहा है वो 40 मिनट भी हो सकता है। सिमिलरली इनके जो ग्लॉसी रेंडर्ड इमेजेस होते हैं विज्ञापन के, उसे देखकर ऐसा लगेगा कि प्रोजेक्ट इंडिया में नहीं है, किसी डेवलप्ड कंट्री में है। उसमें आप इतनी फ्लावरी लैंग्वेज यूज करते हैं कि ऐसा लगता है कि ये बायर, एक बायर को ऐसा लगता है कि ये once in a life time opportunity उसे दिया जा रहा है। कुछ दावे जो हैं होते हैं जैसे green living, ultra luxury, super luxury, smart homes, lifestyle homes. अब इन दावों की कोई डेफिनेशन तो होती नहीं है, ये कहीं डिफाइंड नहीं है, लेकिन एक बायर ऐसे दावों पे बहुत बुरी तरह फंसता चला जाता है। अब डेवलपर का कहना है हम state of the art amenities create करेंगे। ये बहुत ही ओवर यूज्ड अब्यूज टर्म हो चुका है रियल एस्टेट की मार्केटिंग में। ठीक है, वहां एक प्रोजेक्ट में जिम होगा, स्विमिंग पूल होगा, टेनिस कोर्ट होगा, बट अगर 5000 बायर्स के बीच में आप एक एक छोटा सेटअप क्रिएट कर दे रहे हैं, क्या वो वहां रहने वाले हर बायर की जरूरत को पूरा करने के लिए काफी होगा? आप ऐसे ऐसे जार्गन्स देखेंगे, 80% ओपन एंड ग्रीन स्पेस। अब ओपन स्पेस की डेफिनेशन क्या है? डेवलपर्स के अनुसार बालकनी और स्टेयर केसेज ये भी ओपन एरिया हैं। आपको प्रोजेक्ट के एलिवेशन पिक्स में देखने को मिलेगा ग्रीन जोन के बीच में प्रोजेक्ट है, जो कि देखने में ब्रोशर में बहुत खूबसूरत दिखता है। ये और बात है कि प्रोजेक्ट के बाहर जो नाला बह रहा होगा उसके आसपास जो झाड़ियां होगी उसे वो ग्रीन जोन बता देंगे। और इतना खूबसूरत आपको सैंपल फ्लैट और इतना खूबसूरत फसाड क्रिएट कर देंगे कि वो कोई भी होम बायर बहुत आसानी से उसमें फंसता चला जाता है।
सोशल मीडिया के बाद अब एडवर्टाइजर्स जो हैं वो अपने एम्प्लॉइज को, अपने ब्रोकर्स को भी हैप्पी होम बायर्स बता करके विज्ञापन दे रहे हैं। कौन उसे जाकर चेक कर रहा है? क्या एक एवरेज होम बायर के पास वो बैंडविड्थ है कि वो जाकर चेक कर सके? देखिए, मेरा हमेशा से मानना है कि हम हमेशा रियल एस्टेट में अनफेयर कॉन्ट्रैक्ट को एक डिजीज की बात करते हैं। Misleading विज्ञापन अनफेयर कॉन्ट्रैक्ट से कम बड़ा रोग नहीं है। ये इसलिए भी मैं कहता हूं कि ये एक ऐसा बिजनेस है जहां आप पब्लिक डिपॉजिट पहले कलेक्ट करते हैं और प्रोडक्ट बाद में बनाते हैं। जब तक कि लॉ एक स्ट्रिक्टली डिफाइन नहीं कर देता है और उससे बड़ी जरूरत है उस पर एक्ट नहीं करता है, ऐसे misleading विज्ञापनों को नहीं रोका जा सकता है। ठीक है, रेरा बीच-बीच में कोई 50 लाख 25 लाख रुपए का फाइन करता है, लेकिन एक ऐसे कैपिटल इंटेंसिव बिजनेस में जहां प्रॉफिट मार्जिन इतने हाई हैं, क्या ऐसे छोटे-छोटे फाइन्स से डेवलपर्स की सेहत पे कोई फर्क पड़ रहा है, उनके बिजनेस पे कोई फर्क पड़ रहा है? Misleading विज्ञापन, भ्रमित करने वाले विज्ञापन क्या इससे रुक रहे हैं? क्या ASCI की इस रिपोर्ट के बाद कोई रेगुलेटरी फ्रेमवर्क इवॉल्व होगा? क्या डेवलपर्स भी सोल सर्चिंग करेंगे कि वो कहां गलती कर रहे हैं? इसका जवाब जितना मैं जानता हूं उतना आप भी जानते हैं।